Amit Shah और nitish kumar की आमने सामने जैसे ही मुलाकात होती है, nitish kumar कहते हैं कि देखिए, जाति आधारित जनगणना में जो गरीबों की लिस्ट आई है, हम सोच रहे हैं कि उनको दो लाख रुपए हम दे और उसके लिए हमें केंद्र सरकार की मदद की जरूरत है और केंद्र सरकार जब मदद करेगी तो उसके लिए विशेष राज्य दर्जा की जरूरत है और विशेष राज्य का दर्जा जब हमें मिल जाएगा तो विशेष एक पैकेज मिलेगा और उस विशेष पैकेज से हम गरीबों को पैसा दे सकते हैं। और फिर Amit Shah जो है वो चुप हो जाते हैं, Amit Shah कुछ बोल नहीं पाते हैं और nitish kumar इसी मांग को फिर से रिपीट करते हैं और कहते हैं कि विशेष राज्य का दर्जा बिहार के लिए बेहद जरूरी है। दो हज़ार दस से हम इसकी मांग कर रहे हैं और लगातार कर रहे हैं। Amit Shah कुछ बोल नहीं पाते हैं। फिर भी nitish kumar बताते हैं कि किस तरीके से हमने बिहार में जाति आधारित जनगणना कराई और जाति आधारित जनगणना की रिपोर्ट जब सामने आए तो उसमें यह देखा गया कि कितने लोग गरीब हैं। और फिर Amit Shah कुछ सोच रहे थे और सोचते सोचते उन्होंने कहा कि देखिए, जाति आधारित जनगणना में कुछ विशेष जातियों की संख्या बढ़ा दी गई है, मुसलमान की संख्या बढ़ाई गई है और विशेष जाति मतलब कि यादवों की संख्या उसमें बढ़ा दी गई है, तो इसको फिर से आप ठीक करवाइए और फिर हमसे बात करिए। और अब सवाल ये उठने लगा है कि आखिर nitish kumar की बात केंद्र सरकार मानेगी? nitish kumar ने जब राज्य सरकार के हैसियत से कहा कि आप हमें केंद्र सरकार से कि आप हमें विशेष पैकेज दीजिए, हम अपने राज्य के गरीब परिवारों को दो दो लाख रुपए देना चाहते हैं ताकि उनकी आर्थिक स्थिति बेहतर हो सके, और जब आर्थिक स्थिति बेहतर होगी तो हमारे राज्य के गरीबी कम होगी। और तब nitish kumar ने Amit Shah से कहा कि आप हमें विशेष राज्य का दर्जा दीजिए। और Amit Shah इसी जिद पर अड़े हैं कि जाति आधारित जनगणना में कुछ विशेष जातियों की संख्या बढ़ाई गई है, इस पर ध्यान दिया जाए। और nitish kumar कह रहे हैं कि विशेष जातियों की अगर संख्या बढ़ाई गई है तो आप देश लेवल पर यानी केंद्र सरकार से कहिए कि पूरे देश में जाति आधारित जनगणना करा लें, तब आपको पता चल जाएगा कि बिहार में जातियों की संख्या कितनी है, किसकी संख्या बढ़ाई गई है और किसकी संख्या घटाई गई है, ये सब कुछ पता चल जाएगा। और अब देखने वाली बात यह है कि Amit Shah की जिद या फिर nitish kumar की जिद। nitish kumar भी इसी जिद पर अड़े हैं कि विशेष राज्य का दर्जा हम लेकर रहेंगे, चाहे कोई भी किसी भी बैठक में हमको बुलाए, हम उसमें ये मांग जरूर करेंगे कि विशेष राज्य का दर्जा हमें दिया जाए। और अब आगे देखिए क्या होता है। nitish kumar और Amit Shah की बैठक समाप्त हो गई है। बिहार के राजनीतिक गलियारों में ये चर्चा हो रही है कि कुछ ऐसी बातें हुई हैं जिससे आगे आने वाले समय में राजनीति बहुत गर्म होने वाली है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहें The India Top.